आप सब लोगों की खिदमत में मेरा प्यार भरा सलाम अर्ज़ है और नमस्कार और सत श्री अकाल। मैं आप लोगों का बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोग मेरे वीडियोस यूट्यूब पे भी और फेसबुक पे भी और जहाँ जहाँ हमारा सोशल मीडिया है, जहाँ जहाँ आप तक पहुँचते हैं, आप उसको बेहद पसंद फरमाते हैं। और मैं ये चाहता हूँ कि अक्सर हम मुझे ये सवाल किया जाता है कि जब हम लोग कॉन्सर्ट से निकलते हैं या इंटरव्यूज़ में, रेडियो, टीवी या न्यूज़पेपर्स में, कि जी आप ये बताइए कि आज के दौर के म्यूज़िक में और पहले दौर के म्यूज़िक में क्या फ़र्क है। तो मैं ये कहूँगा कि सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि आज के दौर में जो ट्यून्स बनाई जाती हैं उसमें राग को इतने खूबसूरत तरीके से काबू नहीं किया जाता। आप देखिए, पहले हमारे बॉलीवुड में, लॉलीवुड में, लाहौर फिल्म इंडस्ट्री में और बॉम्बे की फिल्म इंडस्ट्री में आ, जो है वो राग, अगर भैरवी में कोई धुन है, आप बहुत सारी धुनें हैं, आप पहाड़ी में सुनिए और दरबारी में सुनिए और एमन में सुनिए कि राग का खूबसूरत असलूब उसमें नज़र आता है कि जैसे धुन शुरू हुई उसमें राग हमें नज़र आता है। लेकिन आजकल जो हमारे काम हो रहा है उसमें फ़र्क यही है कि वो उन धुनों में हमें राग जो है इतना वाज़ेह नहीं होता, इसलिए वो धुनें इतनी पायदार नहीं होती। कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि वो हम लोग ये कहें कि जी कभी राग हमारे पुराने हो गए। ये सबसे बड़ा क्लासिकल म्यूज़िक का ये मैं समझता हूँ ये एक अचीवमेंट है और एक सबसे बड़ा इसका इसको जो क्रेडिट जाता है कि कभी भी राग जो है आज से आप सौ साल बाद भी सुनेंगे तो कभी ये नहीं कहेगा जी मालकौंस पाँच साल दो सौ साल पुराना मालकौंस साहब गा रहे हैं या ये एमन गा रहे हैं या रागेश्वरी बागेश्वरी केदार। ये एक सबसे बड़ी खूबसूरत बात है कि ये क्लासिकल म्यूज़िक इसीलिए बचा हुआ है और बचा रहेगा, क्योंकि ये एक मुश्किल काम इस हवाले से है कि ये सीख के करने वाला है और कभी ये पुराना नहीं होगा। आज भी हम यमन गाते हैं तो कोई ये नहीं सुन के कहता कि जी आपका यमन पुराना है, या मालकौंस, दरबारी, जौनपुरी, टोड़ी और मल्हार और जो भी राग हमारे हैं, ये राग कभी पुराने नहीं होते। आप देखिए कि कभी भी लोग कोई गाना आप गाइए तो वो कहेंगे कि जी ये रफ़ी साहब का पुराना गाना है, ये लता जी का पुराना गाना है, या नूरजहाँ जी के पुराने गाने हैं, या मेहदी हसन साहब के। लेकिन गाने पुराने हो जाते हैं, राग पुराने नहीं होते। तो इसलिए जो रागों पे जो चीज़ बनी हुई है वो एक अपनी मिसाल आप है और वो खूबसूरत बात है। मैं यही कहूँगा कि जितनी हमारी आज की जनरेशन है या जो आने वाली जनरेशन है वो एक क्लासिकल म्यूज़िक को सीखें, उसको सही उस्ताद पकड़ें, सही उस्ताद से इसको सीखें और इस काम को समझ के करें, तो फिर हमारा जो ये म्यूज़िक जो है ये रिवाइव भी होगा और आगे पचास साल तक, सौ साल तक ये ज़िंदा रहेगा। और ये वैसे तो ज़िंदा रहेगा ही, इतने अरसे से चलता आ रहा है, ये हमेशा इंशाअल्लाह अल्लाह की मेहरबानी से ये ज़िंदा रहेगा। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे और मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाजिए। शुक्रिया।